Hello guys, current affairs funda में आप सभी का स्वागत है। मैं हूं आपके साथ अभिषेक शर्मा और आज के इस वीडियो सेशन में हम 28 जनवरी तक के सभी इंपॉर्टेंट करंट अफेयर्स कवर करने वाले हैं। हमेशा की तरह आप इस वीडियो को अंत तक जरूर देखिएगा, आज भी आपको काफ़ी कुछ जानने के लिए मिलेगा। साथ ही गाइस, इस सेशन को शुरू करने से पहले आप सभी को बताना चाहूँगा, यदि आप हमारे daily current affairs PDF, weekly PDF, monthly PDF और हर महीने के banking and economic awareness PDF चाहते हैं तो करंट अफेयर्स फंडा का वन ईयर मेंबरशिप प्लान आप ज्वाइन कर सकते हैं। इसमें एक साल तक जितना भी हमारा current affairs related PDF material है वो आपको हम प्रोवाइड कराते हैं। उस मटेरियल को आप डाउनलोड कर सकते हैं और प्रिंट आउट भी निकलवा सकते हैं। आपका कोई भी एग्ज़ाम हो, चाहे बैंकिंग हो, एसएससी हो, रेलवे हो या फिर स्टेट पीसीएस का हो, हर एग्ज़ाम के लिए हमारा ये current affairs PDF material useful रहेगा। तो यदि आप बाय करना चाहते हैं तो लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में और फर्स्ट कमेंट में दिया गया है। और कोई भी अगर आपकी क्वेरी हो हमारे इस कोर्स से संबंधित तो कमेंट बॉक्स में जरूर लिखिएगा। तो चलिए फिर करते हैं शुरुआत इस वीडियो सेशन की। सबसे पहले आज का क्वेश्चन देख लेते हैं। In India national income is computed by, Bharat में राष्ट्रीय आय की गणना किसके द्वारा की जाती है? ऑप्शन है NITI Aayog, Indian Statistical Institute, Central Statistical Organisation या फिर नेशनल सैंपल सर्वे ऑर्गेनाइजेशन। महत्वपूर्ण क्वेश्चन है, जल्दी इसका आप आंसर कमेंट बॉक्स में कर दीजिए, फिर आगे बढ़ेंगे। इसी तरह के क्वेश्चंस हम टेलीग्राम पर भी पोस्ट करते रहते हैं। करंट अफेयर्स फंडा नाम से ही हमारा टेलीग्राम चैनल है, उसको आप ज्वाइन कर लीजिए। आई होप आपने आंसर कर दिया होगा। चलिए आगे बढ़ते हैं। Composer M M Keeravani, who recently won a Golden Globe, was honoured with which of the following awards on the eve of Republic Day? हाल ही में गोल्डन ग्लोब जीतने वाले संगीतकार एम एम केरावनी को निम्नलिखित में से किस पुरस्कार से सम्मानित किया गया है? ऑप्शंस आपके सामने है। सही आंसर ऑप्शन नहीं रहेगा पद्मश्री। तो आपको जानना चाहिए एम एम केरावनी, इनको पद्मश्री जो कि फोर्थ हाईएस्ट सिविलियन अवार्ड है हमारे देश का, इससे सम्मानित किया गया है। इनका नाम है कौदरी मरकथमनी केरावनी। आपको बता दें ये म्यूजिक कंपोजर हैं, प्लेबैक सिंगर हैं और लिरिसिस्ट भी हैं। हाल ही में हमने ये जाना था जो आर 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 मूवी का नाटू नाटू सॉन्ग है, इसको गोल्डन ग्लोब अवार्ड मिला है, साथ ही ऑस्कर के लिए नॉमिनेट भी किया है। तो ये जो सॉन्ग है ये इन्हीं के द्वारा कंपोज किया गया है, एम एम केरावनी के द्वारा।
अच्छा, पद्मश्री में अगर और हम कुछ नाम देखें तो राकेश झुनझुनवाला है, बॉलीवुड एक्ट्रेस रवीना टंडन है और रसना ग्रुप के जो फॉर्मर फाउंडर चेयरमैन रहे अरीज खम्बता ये भी हैं, mathematician of super thirty programme fame Anand Kumar भी हैं और former BJP Manipur state unit president and ex union minister Thounaojam Chaoba Singh ये भी पद्मश्री की लिस्ट में है। इन्हीं के अलावा अगर हम बात करें Sports कैटेगरी में भी former coach of Indian cricket team Gurcharan Singh और Kalaripayattu exponent S R D Prasad Gurukul और मणिपुर की जो मार्शल आर्ट है थांगता इसके गुरु हैं के सनाथोइबा शर्मा, इन्हें भी पद्मश्री के लिए चुना गया है। What is the name of the world's first intranasal COVID nineteen vaccine? विश्व की पहली इंट्रानेजल कोविड नाइन्टीन वैक्सीन का नाम क्या है? ऑप्शंस आपके सामने है। सही आंसर ऑप्शन डी है इनकोवैक। देखिए, आपको जाना चाहिए डॉक्टर मानसुख मांडविया जो कि union minister of health and family welfare हैं, इन्होंने union minister of state for science and technology doctor Jitendra Singh की उपस्थिति में इनकोवैक कोविड नाइन्टीन वैक्सीन को लॉन्च किया है। आपको बता दें इनकोवैक वर्ल्ड की फर्स्ट इंट्रानेजल कोविड नाइन्टीन वैक्सीन है जिसे प्राइमरी टू डोज शेड्यूल के लिए अप्रूवल मिला है। ये vaccine Bharat biotech international limited ने बायोटेक्नोलॉजी इंडस्ट्री रिसर्च असिस्टेंस के साथ मिलकर डेवलप की है। आपको यहाँ जानना चाहिए कि पूरे वर्ल्ड में जो वैक्सीन सप्लाई होती है पैंसठ प्रतिशत से ज़्यादा वैक्सीन ये भारत से सप्लाई की जाती है। इंडियन फार्मास्यूटिकल इंडस्ट्री अगर हम बात करें 2030 तक 130 बिलियन यूएस डॉलर पहुंचने की उम्मीद है। अच्छा, एक महत्वपूर्ण फैक्ट आपको ये भी जानना चाहिए, volume wise Indian pharmaceutical industry world की थर्ड लार्जेस्ट इंडस्ट्री है और वैल्यू वाइज फोर्टीन्थ लार्जेस्ट है। Who has been named ICC men's test cricketer of the year 2023? ये 2020 गलती से लिखा गया है, 2023। ICC men's test cricketer of the year 2023 किसे नामित किया गया? सही आंसर ऑप्शन ए है बेन स्टोक्स। एक मिनट, ये 2022 होगा, है ना। Who has been named ICC men's test cricketer of the year 2022, 2022 के लिए। तो देखिए, इंग्लैंड टेस्ट कैप्टन है बेन स्टोक्स, इनको men's test cricketer of the year चुना गया है। वहीं इंग्लैंड ऑलराउंडर नेट सेवर, इनको Rachael Heyhoe Flint trophy for ICC women's cricket of the year दी गई है। साथ ही इन्हें ही women's one day international cricketer of the year भी चुना गया है। फुल आईसीसी विनर्स की लिस्ट अगर हम देखें तो men's ODI cricket of the year Babar Azam Pakistan के रहे, men's T twenty cricketer of the year Surya Kumar Yadav, men's emerging cricketer of the year Marco Jansen South Africa, Sir Garfield Sobers trophy Babar Azam फिर से, women's T twenty cricketer of the year तहलिया मैग्रा ऑस्ट्रेलिया से। Women's emerging cricketer of the year Bharat से रेणुका सिंह। आपको जानना चाहिए जो नेपाल विकेट कीपर हैं आसिफ शेख, इन्हें ICC spirit of cricket award 2022 दिया गया है। आपको बता दें फर्स्ट प्लेयर बन गए हैं नेपाल से जिन्हें ICC spirit of cricket award दिया गया है। तो याद रखिए क्वेश्चन में अवार्ड किसके लिए है? 2022 के लिए है। वो गलती से 2020 लिखा गया है, माफ़ी चाहूँगा। What is India's rank on the global fire power index? Global fire power index पर भारत की रैंक क्या है? सही आंसर ऑप्शन सी रहेगा फोर्थ। तो इसमें आप देख सकते हैं पहले नंबर पर यूएसए, फिर रशिया, चाइना, चौथे पर अपना भारत है, पांचवें पर यूनाइटेड किंगडम। चलिए जानते हैं। देखिए ग्लोबल फायर पावर इंडेक्स में भारत की रैंक फोर्थ है, इसका स्कोर है 0.1025। ये इंडेक्स कंट्रीज़ को उनकी मिलिट्री स्ट्रेंथ के पोटेंशियल के बेसिस पर कैटेगराइज करता है। आपको बता दें 2023 के लिए जो ग्लोबल फायर पावर इंडेक्स है इसमें 145 कंट्रीज़ को शामिल किया गया है और 50 इंडिविजुअल फैक्टर्स को यहाँ पर कंसिडर किया जाता है ये रैंक बनाने के लिए। तो इसमें यूएस टॉप पर है, इसका स्कोर है 0.0712, उसके बाद रशिया है, फिर चाइना है, फिर भारत है चौथे नंबर पर, पाकिस्तान सातवें नंबर पर है, भूटान 145वें नंबर पर है। आपको जानना चाहिए ग्लोबल पावर इंडेक्स में यदि परफेक्ट स्कोर ये 0.000 होता है, इसका मतलब जिस कंट्री का 0.000 स्कोर है तो वो जो है उसकी फाइटिंग कैपेबिलिटी सबसे ज़्यादा है, मोर पावरफुल है। हालांकि अब तक किसी भी कंट्री ने ये स्कोर प्राप्त नहीं किया है। Which platform has been launched to make vaccinations of children and pregnant women hassle free? बच्चों और गर्भवती महिलाओं के टीकाकरण को परेशानी मुक्त बनाने के लिए कौन सा मंच शुरू किया गया? सही आंसर ऑप्शन ए है यूविन। आपको जानना चाहिए जो प्रेग्नेंट वुमेन हैं और चिल्ड्रन हैं उनको वैक्सीनेशंस आसानी से मिल जाएं, इसके लिए गवर्नमेंट ने यूविन प्लेटफॉर्म को रोल आउट किया है। आपको बता दें इस प्लेटफॉर्म का मकसद है जो इंडिया का यूनिवर्सल इम्यूनाइजेशन प्रोग्राम है यूआईपी, इसका डिजिटाइजेशन करना। आपको बता दें ये जो प्लेटफॉर्म है ये प्रेग्नेंट वुमेन जो है उनको हेल्प करेगा रजिस्टर कराने में वैक्सीने वैक्सीनेशन के लिए, और जो उनके रिकॉर्ड्स हैं उनको डिजिटल फॉर्मेट में सेव करने के लिए, और जो एवरी न्यू बॉर्न डिलीवरी है उसके रजिस्ट्रेशन के लिए। In which state have Gurpreet Kaur Deo and Shashi Prabha Dwivedi become the first women to hold the position of Director General of Police? Gurpreet Kaur Dev और शशि प्रभा द्विवेदी किस राज्य में पुलिस महानिदेशक का पद संभालने वाली पहली महिला बन गई हैं? सही आंसर ऑप्शन ए पंजाब है। आपको जानना चाहिए senior IPS officers Gurpreet Kaur Dev और शशि प्रभा द्विवेदी, ये दोनों ही फर्स्ट वुमेन ऑफिसर्स बनी हैं पंजाब में, जिन्हें डायरेक्टर जनरल ऑफ पुलिस यानी कि डीजीपी के रैंक पर प्रमोट किया गया है। आप सभी जानते हैं पंजाब के बारे में, कैपिटल चंडीगढ़ है, गवर्नर बनवारी लाल पुरोहित हैं, चीफ मिनिस्टर भगवंत मान है आम आदमी पार्टी से। Who became the champion of the Dhaka Marathon 2023 in the male category? पुरुष वर्ग में ढाका मैराथन 2023 किसने जीता है? सही आंसर ऑप्शन बी रहेगा स्टैनले किप्रोटिच बेट। देखिए बांग्लादेश की कैपिटल ढाका में बंगबंधु शेख मुजीब ढाका मैराथन 2022 का आयोजन किया गया है और मेल कैटेगरी में केन्या के रनर हैं स्टैनले किप्रोटिच बेट, इन्होंने ये इवेंट जीता है मेल कैटेगरी में। फीमेल कैटेगरी में बशांके इमोसे बिलो ने ये इवेंट जीता मैराथन। और अगर हम South Asian male runners category में देखें तो इंडियन मैराथन रनर बांगरिया विक्रम भारत सिंह इन्होंने जीता है। और South Asian female marathon runner category में पुष्पा भंडारी नेपाल से ये जीती हैं। आपको जानना चाहिए फुल मैराथन में जो डिस्टेंस कवर करनी होती है वो 42.19 किलोमीटर्स और हाफ मैराथन में 21.09 kilometres. Third edition of the annual Orange Festival 2023 held in which state? वार्षिक ऑरेंज फेस्टिवल 2023 का तीसरा संस्करण किस राज्य में आयोजित किया गया? सही आंसर ऑप्शन बी है नागालैंड। देखिए नागालैंड में जो ऑरेंज फेस्टिवल 2023 है इसका third edition Rusoma village Kohima district में आता है, यहाँ पर होस्ट किया गया है। आपको बता दें ऑरेंज ग्रोवर्स जो हैं, जो ऑरेंज की पैदावार करते हैं, जो किसान भाई हैं, उनके हार्डवर्क को सेलिब्रेट किया जाता है, रिकॉग्नाइज किया जाता है इस फेस्टिवल के थ्रू। नागालैंड की बात करते हैं, कैपिटल कोहिमा है, चीफ मिनिस्टर नेपियो रियो हैं और गवर्नर हैं जगदीश मुखी, एडिशनल चार्ज है इनके पास। How many franchises are there in the women's Indian Premier League? आपको जानना चाहिए कि महिला इंडियन प्रीमियर लीग में पांच फ्रेंचाइजी हैं, इनके नाम भी आप देख सकते हैं। देखिए Board of Control for Cricket in India यानी कि बीसीसीआई, इसने जो वुमेंस टी ट्वेंटी लीग होने वाली है इसके लिए चार हज़ार छः सौ उनहत्तर दशमलव नौ नौ करोड़ रुपए की बिड प्राप्त की है। आपको बता दें इसका जो ऑफिशियल नाम होगा वो होगा विमेंस प्रीमियर लीग और डब्ल्यू पी एल। तो इसमें किस किस ने बिड जीती है? Mumbai Indians, Delhi Capitals, Royal Challengers Bangalore, Adani Group and Capri Global. और ये टीम्स कहाँ पर बेस रहेंगी? Mumbai, Delhi, Bengaluru, Ahmedabad and Lucknow respectively.
अहमदाबाद टीम ने की जो है हाईएस्ट प्राइस रही है यहाँ पर बारह सौ नवासी करोड़ रुपए की। उसके बाद मुंबई, फिर बेंगलुरु, फिर दिल्ली, फिर लखनऊ। अच्छा, आपको ये भी जानना चाहिए वाईकॉम 18 ने मीडिया राइट्स जीते हैं जो ये वीमेंस इंडियन प्रीमियर लीग होने वाली है इसके लिए पाँच साल के लिए 2030 से 27 तक। Odisha in which country has been designated a world heritage site in danger by UNESCO? किस देश में स्थित उड़ीसा को यूनेस्को द्वारा विश्व विरासत स्थल इन डेंजर नामित किया गया है? सही आंसर ऑप्शन सी है यूक्रेन। आपको जानना चाहिए United Nations culture agency UNESCO इसने उड़ीसा जो कि यूक्रेन के ब्लैक सी कोस्ट में एक पोर्ट सिटी है, इसको world heritage site in danger नामित किया है। तो पेरिस में हाल ही में यूनेस्को पैनल का सेशन हुआ, वहाँ पर इसको इस तरह से डेजिग्नेट किया गया है क्योंकि जो रशिया का इन्वेजन है उससे इस पोर्ट सिटी को खतरा है। और हाल ही में यूनेस्को ने जो एंशियंट किंगडम ऑफ सबा है यमन में और Rashid Karami international fair Tripoli Lebanon, इनको भी world heritage in danger sites नामित किया है। आपको यूक्रेन की हम बात कर रहे हैं, ये ये भी जानना चाहिए, Obituary से है ये करंट अफेयर। यूक्रेन के इंटीरियर मिनिस्टर डेनिस मोनात्सिर्स्की ये हाल ही में हेलीकॉप्टर क्रैश में इनका निधन हो गया है। The UN slashed India's economic growth forecast by 20 bps to what percent for 2023? संयुक्त राष्ट्र ने 2023 के लिए भारत के आर्थिक विकास के अनुमान को 20 bps घटाकर कितने प्रतिशत कर दिया है? सही आंसर ऑप्शन सी है 5.8%। तो आपको जानना चाहिए यूनाइटेड नेशंस ने इंडिया की जो ग्रोथ फोरकास्ट है उसको 20 बेसिस पॉइंट्स से नीचे ला दिया है और कितना कर दिया है 5.8% 2023 के लिए। रीज़न बताया high interest rate and recession का जो रिस्क है वो। फिस्कल ईयर 2023-24 के लिए इसने अपनी जो फोरकास्ट है वो अनचेंज रखी है इंडिया के लिए 6% पर। और इसने ये भी बताया है कि जो ग्लोबल ट्रेड है वो उसमें 0.4% का संकुचन देखने के लिए मिलेगा, कॉन्ट्रैक्ट देखने के लिए मिलेगा और जो वर्ल्ड इकोनॉमी है ये 2023 में 1.9% से ग्रो करेगी। Which city hosted the thirtieth national child science congress? किस शहर ने तीसवीं राष्ट्रीय बाल विज्ञान कांग्रेस की मेजबानी की? सही आंसर ऑप्शन डी अहमदाबाद है। देखिए thirtieth national child science congress ये साइंस सिटी अहमदाबाद में आ, हाल ही में संपन्न हुई है। आपको जानना चाहिए Gujarat council on science and technology, Gujarat council on science city and S A L education, इन्होंने इस इवेंट को ऑर्गेनाइज कर रहे हैं। ये इकतीस जनवरी तक चलेगा ये।
Fourteenth South Asia conference on Think twenty at G twenty held in which city? Think twenty at G twenty पर चौदहवां दक्षिण एशिया सम्मेलन किस शहर में आयोजित किया गया? सही answer option D New Delhi है। देखिए आपको जानना चाहिए director general of the National Centre for Good Governance Bharat Lal, इन्होंने कहा है कि जल जीवन मिशन के तहत जो हर घर नल से जल, ये जो हमारा प्रोग्राम है ये 2024 तक जो हमारा ये टारगेट है ये पूरा हो जाएगा। तो ये हाल ही में fourteenth South Asia conference on Think twenty at G twenty इसको एड्रेस कर रहे थे न्यू दिल्ली में। इस कॉन्फ्रेंस का जो थीम था ये water security for high economic growth and prosperity रहा है। आपको बता दें ये event Manohar Parrikar Institute for Defence Studies and Analysis द्वारा ऑर्गेनाइज किया गया। Which organisation has launched Nidhi Aapke Nikat programme? किस संस्था ने निधि आपके निकट कार्यक्रम शुरू किया? सही आंसर ऑप्शन ए ईपीएफओ। देखिए employees provident fund organisation EPFO, इन्होंने एक मैसिव ड्राइव लॉन्च की है डिस्ट्रिक्ट आउटरीच प्रोग्राम देश के सभी डिस्ट्रिक्ट में, और इसका मकसद है जो निधि आपके निकट प्रोग्राम है उसको रिवैम्प करना। तो अब दोबारा से लॉन्च किया है तो निधि आपके निकट 2.0 नाम इन्होंने इसको दिया है। तो जो भी एम्प्लॉयर्स हैं, एम्प्लॉयज़ हैं, उनकी जो भी समस्या है तो उसको, जो भी उनकी ग्रीवेंस है उसको रिड्रेसल के लिए प्लेटफॉर्म है और इंफॉर्मेशन एक्सचेंज के लिए प्लेटफॉर्म बनाया गया है। निधि आपके निकट 2.0 ये हर महीने के 27 तारीख को एक्टिव रहेगा। The central government has sanctioned rupees 2600 crore to which state under revamped distribution sector scheme. केंद्र सरकार ने संशोधित वितरण क्षेत्र योजना के तहत किस राज्य को 2600 करोड़ रुपए मंजूर किए? सही आंसर ऑप्शन सी उत्तराखंड है। देखिए सेंट्रल गवर्नमेंट 2600 करोड़ रुपीस उत्तराखंड को सैंक्शन कर दिए हैं किस स्कीम के तहत? Under revamped distribution sector scheme. किस लिए? For the construction of new power lines, sub stations and underground power lines. इसके तहत जितनी भी लाइन्स है हल्द्वानी में उनको अंडरग्राउंड किया जाएगा, जितनी पावर लाइन्स हैं। उत्तराखंड के बारे में आप जानते हैं गवर्नर गुरमीत सिंह है, चीफ मिनिस्टर पुष्कर सिंह धामी है, कैपिटल है देहरादून एंड गैरसैंण। गैरसैंण को 2020 में डिक्लेयर किया गया था कि ये समर कैपिटल रहेगी। Who has been appointed as the new new general manager of Central Railway? Madhya railway के नए महाप्रबंधक के रूप में किसे नियुक्त किया गया? सही आंसर ऑप्शन सी नरेश लालवानी। जानेगा सेंट्रल रेलवे के new general manager Naresh Lalwani हुए हैं, बनाए गए हैं और सेंट्रल रेलवे का हेडक्वार्टर्स मुंबई में आप सभी जानते हैं। Which Indian poet has been elected as the corresponding member of the Academy of Letters of Brazil? किस भारतीय कवि को ब्राजील के साहित्य अकेडमी के अनुरूप सदस्य के रूप में चुना गया है? सही आंसर ऑप्शन ए है अभय के।
देखिए Academy of Letters of Brazil, इन्होंने जो पोइट डिप्लोमेट अभय के हैं इनको foreign corresponding member of the academy चुना है। आपको बता दें अभय पोइट डिप्लोमेट है इंडिया से, जो कि presently deputy director general of the Indian Council of Culture Relations New Delhi में कार्यरत हैं। Which of the following has become the first Indian firm to fly autonomous drones in underground mines in the country? निम्नलिखित में से कौन देश में भूमिगत खानों में स्वायत्त ड्रोन उड़ाने वाली पहली भारतीय फर्म बन गई है? सही आंसर ऑप्शन बी है स्क्वाड्रॉन। तो देखिए Bengaluru based technology driven mining services company है स्क्वाड्रॉन। तो ये फर्स्ट इंडियन फर्म बन गई है जिसने ऑटोनोमस ड्रोन्स अंडरग्राउंड माइंस में फ्लाई किए हैं। तो ये कारनामा इन्होंने किया हिंदुस्तान जिंक लिमिटेड जो वेदांता की है माइन उदयपुर राजस्थान में यहाँ। The National Logistics Portal Marine inaugurated in which city? National Logistics Portal Marine का उद्घाटन किस शहर में हुआ? सही आंसर ऑप्शन सी न्यू दिल्ली है। तो देखिए Union Minister for Port Shipping and Waterways and AYUSH Sarbananda Sonowal, इन्होंने न्यू दिल्ली में नेशनल लॉजिस्टिक्स पोर्टल मैरीन को इनोग्रेट किया है। आपको बता दें National Logistics Portal Marine NLP ये एक नेशनल इम्पोर्टेंस प्रोजेक्ट है और Ministry of Ports Shipping Waterways and Ministry of Commerce Industry द्वारा इसको आगे बढ़ाया जा रहा है। तो ये एक वन स्टॉप प्लेटफॉर्म है जिसका मकसद है जितने भी लॉजिस्टिक्स सेक्टर में जुड़े हुए स्टेक होल्डर्स हैं तो उनकी समस्या सुनना, उन्हें आईटी इनेबल्ड बनाना, एफिशिएंसी बढ़ाना, ट्रांसपेरेंसी बढ़ाना, रिड्यूसिंग कॉस्ट करके टाइम डिले जो है उसको कम करना। India and which country have signed an MOU on cooperation in the reintroduction of cheetah? Bharat और किस देश ने चीतों के पुनः आगमन में सहयोग करने हेतु एक समझौते के पर हस्ताक्षर किए हैं? सही answer option D South Africa. देखिए आपको जानना चाहिए Republic of South Africa and Republic of India, इन्होंने मेमोरेंडम ऑफ अंडरस्टैंडिंग साइन किया है ताकि भारत में चीता को रीइंट्रोड्यूस किया जा सके। तो इसके तहत जो इनिशियल बैच ऑफ 12 चीतास, तो 12 चीते साउथ अफ्रीका से भारत आएंगे फरवरी 2023 में, और जो पहले से ही नामीबिया से हम 8 चीता लाए हुए हैं उनको ज्वाइन करेंगे। साउथ अफ्रीका की बात करते हैं तो क्या तीन कैपिटल है, Cape Town, Pretoria and Bloemfontein. Currency South African rand है और प्रेसिडेंट है साइरिल रामाफोसा। चलिए प्रीवियस असाइनमेंट क्वेश्चंस के आंसर देख लेते हैं। Which country is hosting the 2024 Olympics? Paris, France. The Pritzker Prize is presented in which field? Architecture. Vistara is set to be merged with which airline? Air India. Which insurer launched a new plan? Jeevan Azad LIC. India and Egypt were co-founders of the Non-Aligned Movement in 1961 along with Indonesia, Ghana and which other country? Yugoslavia.
What is the name of the Indian documentary that got nominated for Oscars in the documentary short subject category? Answer is The Elephant Whisperers. और आप में से कई एस्पिरेंट्स ने बिल्कुल सही आंसर दिया है। इसी तरह से पार्टिसिपेट करते रहिए। चलिए आज के असाइनमेंट क्वेश्चंस देख लेते हैं। The dollar makes up what percentage of the global currency? Which party in the Telangana fray is being led by Telugu actor Pawan Kalyan? Pawan Kalyan की आपको पार्टी बतानी है। Which regulator released discussion paper on securitization of stressed assets framework? The fourth edition of the Millets and Organics International Trade Fair 2023 held in which city? Which country's parliament will hold the P20 conference of the parliament speakers of the G20 nations in 2023? Which country's legendary batter Hashim Amla has announced his retirement from all forms of cricket? Which insurer has announced the launch of Respect Senior Care Rider to ensure the highest possible level of medical care for senior citizens? तो इन सात क्वेश्चंस के आंसर कमेंट बॉक्स में आप जरूर बताइएगा। यदि आपको एक क्वेश्चन का आंसर भी आता है तो वो भी आप हमें कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं। साथ ही Current Affairs Funda को आप टेलीग्राम पर भी ज्वाइन कर लीजिए। यहाँ पर रेगुलर वीडियो अपडेट्स और करंट क्विजेस हम आप सभी के लिए डालते रहते हैं। साथ ही डिस्कशन ग्रुप में आप किसी भी क्वेश्चन का सोल्यूशन पा सकते हैं। दोस्तों यहाँ पर हमारे Current Affairs की प्लेलिस्ट दी गई है, इसको आप जरूर देखें। अपने दोस्तों के साथ, फेलो एस्पिरेंट के साथ हमारे Current Affairs को शेयर जरूर करें। आज का इस सेशन आपको कैसा लगा कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा। Thank you guys.